बदाईू में दो बच्चों की निर्मम हत्याँने हर किसी को जग जोर कर रख दिया है जिस तरीके से आरोपियों ने इस वारदात को अंजाम दिया वो हैरान करने वाला है हैवानियत की सारी हदे पार कर दी गए भरोसे और इंसानियत काक टल कर दिया गया और जिस रहस्यमाई तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया वो अपने आप में कई सवाल खड़े करता है इस वारदात की पूरी कहानी मैं आपको इस वीडियो के जरीए बताऊंगी लेकिन अगर अभी तक आपने News 8 इंडिया के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले देखे मंगलवार को ये वारदात अंजाम दी गई और उसके बाद से ही बदायू के इस इस इलाके में जहां पर ये घटना होती है वहां तनाव का महल देखा जा रहा है लेकिन हुआ क्या ये हम आपको बताते हैं बदायों के सिविल लाइन थाना इलाके में दरसल आपको बता दें कि जनल लिगम में ठेकेदार हैं विनोध कुमार जो अपने परिवार के साथ वा रहते हैं चंद कदमों की दूरी है जो चौकी है वहां से चंद कदमों की दूरी पर इनका घर है और इनकी पतनी दरसल एक पारलर चराती हैं घर के अंदर ही यहीं पर इनके पडोस में सलून का काम करने वाले जिनकी नाई के दुकान हैं वो दो लोग शाम को पहुंचते हैं इनके घ और एक का नाम जावेद, तो साजिद उसने कहानी सुनाई जो पारलर चलाती है और माइला को कि उनकी पत्नी दरसल अस्पताल में भरती है, डिलिवरी होने वाली है उनकी और पैसे नहीं है उनके पैस, तो पैसे की मदद के लिए वो फर्याद करते हैं उनसे की हमारी कुछ पहानी बताती है उसके बाद 5,000 रुपए की मदद भी वो इन आरोपियों को करती है आरोपियों उसके बाद कहता है यह जो पूरी घटना है यह हम आपको चश्मदीद जो है उन्होंने क्या कहा है उसी के आधार पर बता रहे हैं हमारी टीम भी वहां पहुंची हुई है अब यही बात कहकर वो उपर की मंजल पर आराम करने गए और तब तक परिवार ने कहा कि ठीक है आप बैठिये हम आपके लिए चाय लेकर आते हैं इसके बाद परिवार में तीन बच्चे थे इन बच्चों को बहला फुसला कर यह आरोपिय अपने पास बुलाता है और फि परिवार के लोग जो भागते हुए उपर की तरफ गए और वो बच्चा यही बताने की कोशिश कर रहा था कि उनके भाईयों के उपर दो भाईयों के उपर अटाक कर दिया गया है और जो तस्वीर वहां उन परिवार के लोगों ने देखी वो इतनी विचलित करने वाली थी कि उसके बाद से जो उनका रोना शुरू हुआ जो बिलखना उनका शुरू हुआ वो अभी तक थम नहीं रहा है लगातार बार बार परिवार यही गुहार लगा रहा है और सवाल यहीं पूछ रहा है कि आखिर उनकी क्या गलती थी अब यहां पर मैं आपको यह बता दूँ कि इस मामले में और क्या अपडेट है दो आरोपी में से एक को पुलिस ने अनकाउंटर में मार गिराया और दूसरे आरो होनी थी मंदब पहले भी उसकी पत्नी प्रेग्नेंट हुई थी लेकिन मिस्कैरेज हो जा रहा था बार बार तो इसलिए यह अंगल भी सामने आ रहा है कि तंत्रमंत्र का कोई चकर था उस आरोपी को यह बोला गया था कि आप जाकर बच्चे का कतल करें उसके बाद ही आप के घर में बच्चाएगा लेकिन यह सब अभी सिर्फ कोरी अफवाहों के तौर पर आप इसे देखिए क्योंकि इसकी पुष्टी कहीं से भी नहीं हो पा रही है पूलस के पास भी फिलाल कोई थियोरी नहीं है परिवार का यह कहना है कि हमारी कोई आपसी रंजिश नहीं थ थी क्योंकि जो दुकान वो चला रहे थी हो हमारे घर के ठीक सामने थी इसके पहले यह आरोपी कभी हमारे घर में नहीं आए अब इस पर पॉलिटिकल वो और भी शुरू हो चुका है एक तरफ समाजवादी पार्टी जो सत्तारूर पार्टी है यूपी के अंदर उस पर अमुदाय विशेश का एंगल भी है इससे जोड कर देख रही है और जिस तरीके से एंकाउंटर हुआ है उस पर भी सवाल उठा रही है जबकि दूसरी तरफ जो बीजपी के नेता है उनका ये कहना है कि अगर कोई और पार्टी होती तो ये जितनी जितनी जल्दी हमने आक पार को भी चाहिए और हमें भी चाहिए आपको ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएगा